तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानती हैं कि 1 जुलाई दिन शनिवार को शनि प्रदोष है। आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि को प्रदोष के नाम से जाना जाता है। प्रदोष व्रत में यदि हम शाम के समय प्रदोष काल में इस एक उपाय को कर लेते हैं तो महादेव की असीम कृपा से हमारे जीवन के सभी कष्ट दूर होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन सा वह उपाय है जिसे करने से आपके जीवन के सभी कष्ट दूर होंगे और आपके जीवन की कामना पूर्ण होगी। <clears throat> तो चलिए जानते हैं कौन सा है वह उपाय और किस प्रकार से आपको करना है। पूजनीय गुरुजी ने अपनी शिव महापुराण कथा में इस विशेष उपाय का वर्णन किया है। यदि आप सच्चे मन से और पूर्ण विश्वास के साथ इस एक उपाय को कर लेते हैं तो महादेव की असीम कृपा से आपके जीवन के सभी कार्य भी बनेंगे और आपकी कामना पूर्ण होगी। चलिए जानते हैं कौन सा है वह उपाय और किस प्रकार से आपको इस उपाय को करना है। सबसे पहले तो प्रदोष काल के समय के बारे में हम जानते हैं। पूजनीय गुरुजी बताते हैं कि दिन भर में प्रदोष काल का समय महादेव को प्रसन्न करने के लिए अति उत्तम माना जाता है। प्रदोष काल में किया गया उपाय कभी भी महादेव खाली नहीं छोड़ते हैं। उनके समक्ष यदि हम इस एक उपाय को करते हैं तो महादेव की असीम कृपा से हमारे जीवन के सभी कार्य भी बनेंगे और हमारी मनोकामना भी पूर्ण होगी। प्रदोष काल का समय सूर्यास्त से 45 मिनट पहले से लेकर सूर्यास्त के 10 से 15 मिनट बाद तक का जो समय होता है वह प्रदोष काल कहलाता है। इस समय पर यदि आप इस एक उपाय को करते हैं तो महादेव की असीम कृपा से आपके जीवन में खुशियां आ जाएंगी। 5 दीपक आपको तैयार करने हैं। आप चाहें तो मिट्टी के दीपक ले सकते हैं या आटे के दीपक भी ले सकते हैं। आटे के दीपक यदि आप बना रहे हैं तो उस आटे में आपको नमक का प्रयोग भूलकर भी नहीं करना है। यदि हम नमक का प्रयोग करते हैं तो उन दीपकों को भगवान स्वीकार कभी नहीं करते हैं। दीपक तैयार करने के बाद आपको लंबी बाती लगानी है और सभी दीपकों को देसी शुद्ध गाय के घी से तैयार करना है। दीपक जब तैयार हो जाए तो पांचों दीपकों को 5 अलग-अलग स्थान पर आपको जलाना है। सबसे पहला दीपक घर के मंदिर में जलाना है माता लक्ष्मी और अपने इष्ट देव के समक्ष, जिससे कि माँ लक्ष्मी आपके जीवन की कामना को पूर्ण करेंगी और महादेव की कृपा से आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दूसरा दीपक रसोई घर में जलाना है पीने के पानी के स्थान के पास, क्योंकि पीने के पानी यानी कि परिंदे के स्थान के पास हमारे पितरों का वास होता है और पितरों के आशीर्वाद से हमारे जीवन के सभी कार्य बनते हैं।
और रसोई घर में माता अन्नपूर्णा का भी निवास होता है, जिससे कि हमारे घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होती है। तीसरा दीपक घर के मुख्य द्वार पर आपको जलाना है, क्योंकि पूजनीय गुरुजी बताते हैं कि शाम को छह बजे से रात्रि आठ बजे के बीच के समय पर माँ लक्ष्मी धरती पर भ्रमण करती हैं और अपने भक्तों के कष्टों को दूर करने के लिए हमारे घर में प्रवेश करती हैं। तो तीसरा दीपक घर के मुख्य द्वार पर आपको शाम के समय जलाना है। चौथा दीपक आपको बेलपत्र के वृक्ष के नीचे जलाना है, क्योंकि बेलपत्र के वृक्ष में स्वयं देवाधिदेव महादेव का वास माना जाता है। यदि आपको बेलपत्र का वृक्ष नहीं मिल पाता है तो आप आंवले के वृक्ष के नीचे जला सकते हैं या शमी के वृक्ष के नीचे भी आप प्रज्वलित कर सकते हैं। पांचवा और अंतिम दीपक आपको महादेव के मंदिर में, महादेव के समक्ष या मंदिर की चौखट पर भी आप जला सकते हैं। यदि आप शिवलिंग के समक्ष जला रहे हैं तो भूल कर भी यह गलती ना करें कि शिवलिंग पर आप दीपक रखें, क्योंकि यह दीपक भगवान कभी भी स्वीकार नहीं करते हैं, उन्हें कष्ट पहुंचता है। तो शिवलिंग के समक्ष जो छोटी सी दीवार होती है, छोटा सा पाली टाइप बनी होती है, वहां पर आप दीपक को प्रज्वलित करें और कम से कम ग्यारह बार Shree shivay namastubhym मंत्र का उच्चारण करें। सच्चे मन से किया गया यह उपाय कभी भी खाली नहीं जाएगा और महादेव की कृपा से आपके जीवन के सभी कार्य भी बनेंगे। धन्यवाद दर्शकों, यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे कि हमारा जब भी कोई नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगा। और यदि दर्शकों आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि उनके जीवन में भी कोई समस्या है तो उसका समाधान वह पूजनीय गुरु जी के उपायों से पा सके। धन्यवाद दर्शकों।